दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके मोबाइल में भी mx player की ओर से जो है notification नहीं आ रहा है तो किस तरीके से आप जो है mx player application में आप notification को चालू कर सकते हो। तो अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो सबसे पहले गाइस mx player में जाने के बाद mx player application में कहीं पर भी आपको ऑप्शन नहीं मिलता जिससे कि आप अपनी notification को ऑन कर पाओ। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली गाइस आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको notification ऑप्शन को ढूंढना है। जी हाँ गाइस, आपको जो है notification ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको आपके मोबाइल के सभी एप्लीकेशन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको mx player application को ढूंढना है। तो सिंपली गाइस यहाँ पर आपको mx player application के आगे आपको जो ऑप्शन को डिसेबल कर देना है। यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप mx player application को सर्च भी कर सकते हो और mx player application के आगे इस वाले ऑप्शन को आपको इनेबल कर लेना है। जैसे आप इस ऑप्शन को इनेबल करोगे इसके बाद mx player की notification चालू हो जाएगी। इसके बाद mx player की ओर से आपके मोबाइल में सभी notification ज़रूर आएगी। तो इस तरीके से आप जो है mx player की notification चालू कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अगर आपको अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।